और यहां पे चाई का समापन हुआ और आपकार दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको हिमाले के पाड़ी छेतरों में आलू की खेती कैसे की जाती है और कैसे यहां के लोग मिल जुलकर सारे काम करते हैं इसके बारे में जानकारी दिंगे स्वागत है आपका हमारे चैनल डिस्कबर वी फैक्स में अगर आपको याँ वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें अभी याँ पर आलू के खेती की जा रही है इन सिडिनुमा खेतों में आलू की फसल लगाने के लिए सबसे पहले खेत में हल लगाकर आलू की फसल के लिए क्यारियां खोदी जाती हैं वो अभी हातों से ताकि उन क्यारियों में आलू के बीज डाल सके जो कि आलू के छोटे छोटे टुकड़े होते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं यह है आलू के बीजों का ठैला और अब इन बीजों को तैयार किये के क्यारियों में डाला जाएगा यानि बोया जाएगा यहाँ पर अधिक्तर सारे काम पूरे गाउं वाले मिलकर करते हैं चाये वह खेती करना हो या फिर साधिव्या के फंसन अगर गाउं में किसी को भी कोई कार्य करना है जिसमें समय और मेहनत काफी लगती है तो उसमें गाउं के लोगों की मदद ली जाती है गाउं में जितने भी घर हैं हर घर से एक वक्ती का आना जरूरी होता है चाहे वो बच्चा हो जवान हो या फिर बोड़े हो जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं पूरा गाउं मिलकर आलू लगा रहा है बच्चों को खेट में खेलने का मौका मिल जाता है इस परिक्रिया से गाउं के लोगों का आपस में मिलना हो जाता है और काम भी जल्दी से खतम हो जाता है गाउं का हर व्यक्ति अपना समय निकाल कर मदद करता है और अब समय हो गया खेट में चाय नास्ता ले जाने का और यह तयार हो गई हमारी चाह जैसा कि हमने देखा कि गाउं के लोग मिलकर काम करते हैं त तो उसी परकार चाय नास्ता भी साथ में मिलकर किया जाता है और यहां पर चाय का समापन हुआ चाय नास्ता करते-करते हसी मजाग मनोरंजन भरी बासे चलती रहती हैं जिससे सारी ठकान खतम हो जाती है जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं और जो भी बचावा काम है उसे जल्दी से निप्टा लिया जाता है ताकि सब लोग अपने अपने घर जाकर अपना बचावा काम कर सके आसा करता हूं आज की हाज जानकारी आपको पसंद आई होगी अगर आपको यह वीडियो प साथ तब तक के लिए थैंक यू सो मच धन्यवाद